ये देखिए, आज मैं बना रही हूँ पुदीने वाला नमक। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ लगभग एक से डेढ़ कप पुदीना, और जिसे मैंने अच्छी तरह से धो लिया था दो से तीन बार, और उसके बाद मैंने फैला करके इसका पानी पूरी तरह से सुखा लिया है। लगभग एक से डेढ़ कप है। तो यहाँ तीन से चार चम्मच मैंने नमक लिया हुआ है, और ये सेंधा नमक है, और इसी के साथ ये पीसा जाता है और प्रिजर्व रहता है काफ़ी महीनों तक। और मैं सबसे महत्वपूर्ण बात ये बताती हूँ कि ये जो नमक बनता है, हरा नमक, जैसे ये हरा बनेगा पीसने के बाद में थोड़ा सा जब ड्राई हो जाता है, पुराना हो जाता है, तब थोड़ा सा कलर फीका पड़ जाता है। और ये हिमाचल और उत्तराखंड में काफ़ी प्रचलित है, मतलब वहाँ हर घर में ये नमक मिलता ही है। कभी सिंपल रहता है, मसाले वाला रहता है, पुदीने वाला, मिर्च वाला, लहसुन फ्लेवर वाला। और हिमाचल में जो होता है भावरी वाला नमक, वो बहुत ही फेमस है वहाँ पर। और हिमाचल में जो भावरी वाला नमक है वो बहुत ही फेमस है, जिसे हम सब्जा बोलते हैं, मतलब और तरफ उसे सब्जा बोला जाता है और हिमाचल में भावरी बोला जाता है। और उत्तराखंड में इसे पहाड़ी लून बोला जाता है, वहाँ पे भी बहुत फेमस है। और ठंड के दिनों में भांग के बीज की तो स्पेशल नमक बनाया जाता है, उसमें लहसुन अदरक का फ्लेवर, काफ़ी सारे वहाँ के मसाले होते हैं, मतलब वहाँ के क्षेत्रीय जो मसाले होते हैं बहुत खुशबूदार भी होते हैं, उनको साथ में मसाला तैयार किया जाता है और उसका यूज़ किया जाता है दही में, सैलेड में, जैसे आप ककड़ी काट रहे हो या एप्पल खा रहे हैं वहाँ पर, तो उसके ऊपर लगा के खाया जाता है और बहुत ही टेस्टी रहता है। सबसे अच्छी बात है फ्रिज के बाहर रहता है और वो ख़राब भी नहीं होता है। तो चलिए अब बनाते हैं पुदीने वाला हरा नमक। तो यहाँ मिक्सर जार मैंने ले लिया है, तो अब मैं इसमें पुदीना डालूंगी, ये देखिए। और पीसने के लिए हमें कोई पानी नहीं डालना है, सिर्फ नमक और पुदीना साथ में पीसेगा। ये देखिए थोड़ा पुदीना डाला और मैंने नमक डाला, तो ये देखिए पुदीना मैं डाल दूंगी। और वैसे तो ट्रेडिशनली इसको सिलबत्ते में पीसा जाता है, पर मैं घर में इसे मिक्सर में ही पीस रही हूँ। तो अब मैं ढक्कन लगा दूंगी और इसे पीस लूँगी। जैसे हम ड्राई चटनी पीसते हैं बिल्कुल वैसे ही पीसेगा, बिना पानी के। तो ये देखिए हमारे पुदीने वाला हरा नमक बनके बिल्कुल तैयार है। ये देखिए बिल्कुल ऐसे दिख रहा है जैसे हमने कोई चटनी पीसी है, लेकिन ये पुदीने वाला नमक है जो महीनों तक ख़राब नहीं होगा। और अगर आपके पास टाइम नहीं है कि मार्केट से आपको पुदीना लाना है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपके पास पुदीने वाला नमक है। और इसका यूज़ भी बहुत ही अच्छी तरीके से आप कर सकते हो, जैसे रायते में और सैलेड में, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो जैसे आपको ये अभी ग्रीन लग रहा है, थोड़े टाइम बाद में इसका कलर चेंज हो जाएगा। ये देखिए हमारा ताज़ा पिसा हुआ पुदीने वाला हरा नमक बिल्कुल तैयार है और आप इसका कलर देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है। और ये देखिए जो मेरे पास पुराना पिसा हुआ लगभग दो से तीन महीने हो चुके हैं इसको, तो मैं इसे लगातार पीसती ही रहती हूँ। कभी आप इसमें, जैसे अभी मैंने सिर्फ इसमें पुदीना डाला, और कोई फ्लेवर भी आप इसमें ऐड कर सकते हो, साथ में धनिया पीस सकते हो या लहसुन या मिर्च भी डाल सकते हो। तो ये देखिए ये है पुदीने वाला नमक जो पुराना है, बस ये देखिए ड्राई हो जाता है और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, टेस्ट तो बिल्कुल भी नहीं, अभी भी इसमें खुशबू आ रही है।
तो आपने देखा, इससे आसानी से आप प्रिजर्व भी कर सकते हो। तो इसे आपको सुखाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कांच के बॉटल में आप मतलब आप कोई जार ले सकते हो, सूखा जार हो तो आप उसमें रख दीजिए, उसमें आराम से रहता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे फ्रेश दही लिया हुआ है खाने के लिए। तो अब मुझे इसमें चाहिए पुदीने का फ्लेवर और नमक तो है ही इसमें, तो मैंने ये देखिए थोड़ा सा लिया हुआ है और इसमें डाल दिया और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए तो आपको साथ में नमक का टेस्ट तो आ ही गया और साथ में पुदीने का फ्लेवर भी आ गया। ये देखिए आपने अगर बूंदी का रायता बनाया उसमें डाल सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया फ्लेवर आ गया, नमक का टेस्ट भी साथ में पुदीने का फ्लेवर भी। तो ये देखिए इसी तरह से मैंने आपको यूज़ बताया। आप दही खा रहे हैं, आपने रायता बनाया बूंदी का, आपने सैलेड तैयार किया, तो उसमें आप ये नमक का यूज़ कर सकते हो और महीने तक इसका इस्तेमाल कर सकते हो और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि अभी फ्रेश पुदीना मिल रहा है मार्केट में, तो आप अगर आपके घर में लगा तो और अच्छी बात है, आप इसे बना करके रख सकते हो। तो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये पुदीने वाले हरे नमक की रेसिपी पसंद आई होगी और आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे और जब भी बनाएं तो बताना ना भूलें कि आपको ये नमक कैसा लगा।